जय हिंद दोस्तों तो आज हम देखेंगे सेट नंबर 18 को अपनी 5000 प्लस MCQ MARATHON SERIES को। तो यहाँ पर क्या है कि आज भी हम अपने 10 क्वेश्चंस को देखेंगे। तो जो हमारे क्वेश्चंस रहने वाले हैं वो 171 से लेकर के 180 के बीच में रहेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो जो सबसे पहला आज का हमारा क्वेश्चन है वो कह रहा है कि the strength of the high court is decided by. तो दोस्तों ये क्या है कि हमारा बहुत ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पर क्या है हमको ये क्वेश्चन पूरा का पूरा कन्फ्यूज कर देगा अगर हम, हम इसके ऑप्शन को पढ़ेंगे, यानी कि supreme court, president of India, parliament, government, governor of respective state. तो यहाँ पर क्या है कि हमको ऐसा लगेगा कि ये चारों ही ऑप्शंस में हो सकता है। तो यहाँ पर जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है ना, एक तरीके से जो हमारे हाई कोर्ट की स्ट्रेंथ है उसके बारे में कुछ भी कहता नहीं है। बस वो ये कहता है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है टाइम टू टाइम, यानी कि जब भी, अ, पेंडेंसी ऑफ केसेस बढ़ेगी या फिर जो लोडिंग होगी केसेस को देखते हुए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या है कि उनकी स्ट्रेंथ को डिटरमाइन करेंगे हाई कोर्ट की। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अब यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है recently seen in the news. तो दोस्तों ये हमारा करंट अफेयर्स का, अ, टॉपिक है। ये कह रहा है कि eastern bridge six is an air force exercise between India and Thailand, Malaysia, Australia और ओमान। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आप इसको ऐसे याद रखना, ये ट्रिक है इसकी कि जो ईस्टर्न ब्रिज है ना, एक तरीके से यहाँ पर आप इसकी है आईओ, यानी कि ईस्टर्न ब्रिज पर आईओ, तो इंडिया और ओमान। तो यहाँ पर क्या है कि ये 5 दिन की एयरफोर्स की एक्सरसाइज थी, इंडियन एयरफोर्स और जो रॉयल, अ, ओमान की एयरफोर्स है। तो यहाँ पर याद रखना ईस्टर्न ब्रिज पर आईओ, तो लड़का क्या है कि लड़की को बुला रहा है ईस्टर्न ब्रिज पर आईओ, इंडिया और ओमान के बीच में क्या है कि एक तरीके से एयरफोर्स की एक्सरसाइज थी। अब अपने थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है which of the following is not correct when vice president is discharging functions of president. तो दोस्तों यहाँ पर ये बोल रहा है कि जब प्रेसिडेंट की वैकेंसी हो जाती है तो उस केस में क्या है कि वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बन जाते हैं। तो अब यहाँ पर क्या-क्या इनकी फंक्शंस है पहले इसको देखेंगे। तो पहला ऑप्शन कह रहा है ही इंजॉयज, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट की बात कर रहा है, he enjoys all immunities which are available to the president for his official act. तो दोस्तों स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। He continues to perform the duties of chairman of Rajya Sabha. तो दोस्तों स्टेटमेंट हो जाएगी गलत, क्योंकि देखो आपको पता होगा जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो एक तरीके से क्या होते हैं, वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के। तो जब यहाँ पर राज्यसभा को वो चेयरमैन के रूप में लीड करते हैं, तो अब जब ये वाइस प्रेसिडेंट बन जाएँगे तो यहाँ पर क्या है कि जो डिप्टी चेयरमैन होंगे वो क्या है कि वो उसको लीड करेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि वो अपनी एक तरीके से कंटिन्यू नहीं कर सकते राज्यसभा के चेयरमैन के रूप में। थर्ड कह रहा है he can pardon the sentence of a court martial, statement ठीक हो जाएगी। He can promulgate ordinances on the advice of council of minister. तो दोस्तों ये भी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा बी, यानी कि वो ही continues to perform the duties of chairman of Rajya Sabha, ये वाली स्टेटमेंट हो जाएगी गलत।
फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है consider the following statement with reference to the provision of the panchayat extension to schedule areas act 1996। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, ये पीसा एक्ट के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि ये 1996 में लाया गया था। तो सबसे पहले इसके बेसिक के बारे में हम यहाँ पर जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि ये हमारा हो गया इंडिया का मैप। तो आपको पता होगा कि जैसे seventy third constitutional amendment act लाया गया था 1992 के अंदर में, तो इसने बोला था कि इंडिया के अंदर में क्या है कि पंचायती राज सिस्टम आ गया। तो पंचायती राज का मतलब है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। तो यहाँ पर क्या है कि इंडिया के अंदर में कुछ ऐसे एरिया हैं जहाँ पर क्या है कि पंचायती राज आ गया, लेकिन पूरे इंडिया में नहीं आया था। जैसे हमारे शेड्यूल एरियाज हो गए, जैसे ट्राइबल एरियाज हो गए, तो यहाँ पर क्या है कि इनका अपना जैसे ट्राइब्स है ना हमारी, इनका डिफरेंट कल्चर देखने को मिलता है, डिफरेंट इनके एक तरीके से नॉर्म्स रूल्स एंड रेगुलेशंस रहते हैं। तो इस, इनको क्या है कि हम इनको क्या है कि रेगुलेट नहीं कर सकते। तो इसके लिए क्या है, इनके ट्राइबल एरियाज या फिर शेड्यूल एरियाज में भी पंचायत आ सके, तो ये क्या है कि पीसा एक्ट 1996 का लाया गया। तो अब यहाँ पर जैसे कि हमारी 10 स्टेट है, जैसे आंध्र प्रदेश हो गई, महाराष्ट्र हो गई, गुजरात हो गई, इनके जो शेड्यूल एरियाज है, अब इनके अंदर में भी क्या है कि पंचायती राज आ गया। ये पीसा एक्ट 1996 का कहता है। और ये जो पीसा एक्ट है ना, ये हमारी भुरिया कमेटी थी जिसने रिकमेंडेशंस दी थी कि यहाँ पर भी जो है पंचायती राज आनी चाहिए। तो दोस्तों ये हमने बेसिक को देखा। अब यहाँ पर स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर कह रहा है कि जो पीसा एक्ट है 1996 के बारे में, the provisions of the act apply to the states of the north east India only. तो दोस्तों ये गलत हो जाएगी। यहाँ पर साफ साफ कह रहा है कि जो हमारी 10 स्टेट है इनके शेड्यूल एरियाज है वहां पर अब ये अप्लाई हो जाएगा। सेकंड कह रहा है ministry of rural development and ministry of development of north eastern region are the nodal ministry for the implementation of the provision under this act. तो दोस्तों गलत हो जाएगी स्टेटमेंट। जब हमारे पास में मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है तो यहाँ पर क्या है कि यही तो एपेक्स या फिर नोडल बॉडी रहेगी। तो यहाँ पर क्या है कि स्टेटमेंट साफ साफ ये झूठ कह रहा है, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज जो है वो नोडल बॉडी है। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा डी, यानी कि नीदर वन नॉर टू, यानी कि दोनों स्टेटमेंट गलत है। अब यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है consider the following statement with regard to the estimate committee. तो दोस्तों मैंने आपको इससे पहले बताया था पार्लियामेंट्री कमेटी के बारे में। तो आपको जैसे पता है कि पार्लियामेंट्री कमेटी होती है दो टाइप की, एक होती है परमानेंट, दूसरी होती है टेम्परेरी। परमानेंट को हम कहते हैं स्टैंडिंग कमेटी या और टेम्परेरी को कहते हैं हम एड हॉक कमेटी। तो सबसे पहले मैंने आपको उस टाइम पर बताया था फाइनेंशियल कमेटी के बारे में। जैसे ये तीन टाइप की होती है, जैसे पब्लिक अकाउंट कमेटी हो गई, कोपू यानी कि कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग, फिर एक होती है एस्टिमेट कमेटी। तो यहाँ पर क्या है कि हमने सबसे अच्छे से क्या है कि कोपू को देखा था। फिर अभी कुछ ही सेट में एक बताया था कि डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी जो हमारे इंडिया के अंदर में प्रेजेंट में 24 कमेटीज़ है इन, यानी कि और हर एक कमेटी के अंदर में टोटल 31 मेंबर हमको देखने को मिलते हैं। और याद रखना ये जो 24 कमेटीज़ है ना, इनमें से 16 और एक 8 यानी कि जो लोकसभा है इनके जो स्पीकर है इनको नॉमिनेट करते हैं इसको, और जो 8 कमेटीज़ है जो राज्यसभा के चेयरमैन है। तो याद रखना हमारी जो फाइनेंशियल कमेटी है और जो हमारी डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी है इनमें कुछ डिफरेंस देखने को मिलता है।
जैसे यहाँ पर क्या है कि नॉमिनेशंस होता है, तो यहाँ पर क्या है कि नॉमिनेट करा जाता है लोकसभा के स्पीकर के द्वारा और राज्यसभा के चेयरमैन के द्वारा इस कमेटी को जो लीड करता है। लेकिन जो हमारी फाइनेंशियल कमेटी है यहाँ पर होता है इलेक्शन, और इलेक्शन भी जो होता है वो proportional representation by a single transferable vote से इलेक्शन होता है। और यहाँ पर जैसे पीएसी पब्लिक अकाउंट कमेटी में टोटल होते हैं 22 मेंबर, तो 22 में से भी 15 और 7 यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में से होते हैं। ऐसे ही कोपू में भी क्या 22 मेंबर होता है, 15 और 7 देखने को मिलता है। लेकिन जो हमारी एस्टिमेट कमेटी है इसके अंदर में होते हैं हमारे टोटल 30 मेंबर। तो दोस्तों याद रखना 30 मेंबर होते हैं और 30 के 30 क्या है हमारे टोटल पूरे लोकसभा में से होते हैं। तो यहाँ पर जो पीएसी है यानी कि पब्लिक जहाँ पर वर्ड आ जाएगा वहाँ पर 22 मेंबर्स होंगे, राज्यसभा और लोकसभा दोनों में से होंगे, क्योंकि पब्लिक है। तो यहाँ पर इंडिया क्या है कि जैसे रूल ऑफ लॉ है, गवर्नमेंट है, by the people for the people है, तो ऐसे याद रख लेना कि ये पब्लिक है तो लोकसभा राज्यसभा। लेकिन जहाँ पर एस्टिमेट कमेटी है इसी के अंदर में खाली लोकसभा से इसके मेंबर होंगे वो भी 30। तो यहाँ पर आप ऐसे समझो जो एस्टिमेट कमेटी है इसका काम क्या है, जैसे नाम से पता चल रहा है एस्टिमेट करना, तो जैसे ये बजट में एक तरीके से काम करती है बजट को एस्टिमेट करने का। और यहाँ पर याद रखना जब पार्लियामेंट में वोटिंग हो जाती है, अप्रूवल हो जाती है, उसके बाद में ये बजट का एस्टिमेट करते हैं। तो ये हमने देखा बेसिक। अब इसकी स्टेटमेंट पढ़ेंगे एस्टिमेट कमेटी से रिगार्डिंग, यहाँ पर ये क्या कह रहा है, तो ये कह रहा है कि it is called a continuous economy committee since it examines all the ministries and departments throughout the year. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। अब देखो इसमें क्या है कि आधी स्टेटमेंट ठीक है आधी गलत है। पहली स्टेटमेंट ये है कि ये कंटिन्यूअस इकोनॉमी कमेटी है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि हर साल इसको बनाया जाता है, तो यहाँ पर क्या है कि हर साल ये कमेटी जो है बनती है और उसके बाद में क्या है कि ये बनती है। लेकिन अब ये क्या है कि इसके अंदर में 30 मेंबर होते हैं, तो देखो 30 मेंबर होना बड़ी बात है, तो ये बड़ी कमेटी है। और यहाँ पर क्या है कि वर्कलोड बहुत ज़्यादा होता है, तो हमारे इंडिया में जैसे कि 24 डिपार्टमेंट तो इसके ही हो गए, तो इन सबको एक तरीके से एग्जामिन करना ये इसके बस की बात नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि ये कुछ ही डिपार्टमेंट को एग्जामिन करती है और याद रखना रोटेशन के बेसिस पर ये एग्जामिन करती है, यानी कि इस साल इसको करा अगले साल उसको करा, इस तरीके से काम करते हैं। तो ये जो वर्ड है ना यहाँ पर all the ministry and department, तो ये ऑल जो है गलत हो जाएगा। तो हमारा जो अगर बोलता कि कुछ को ही करती है तब स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। अब सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है it examines the budget estimate only after they have been voted by the parliament. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा सेकंड ओनली, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट ही हमारी ठीक है। अब यहाँ पर सिक्स्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है consider the following statement with reference to zonal councils in India. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले हम बेसिक को देखेंगे। तो आपको पता होगा हमारा सबसे पहले आता है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956। तो इसके अंदर में क्या है कि इंडिया को ना, जैसे ही हमारा इंडिया हो गया, अब यहाँ पर क्या है कि इसने 14 स्टेट और 6 यूनियन टेरिटरी में इंडिया को बांट दिया। जैसे ये हो गई इस तरीके से 14 स्टेट और 6 यूनियन टेरिटरी में बांट दिया।
तो अब ये था हमारा स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत में। अब यहाँ पर क्या है कि इसी एक्ट ने इंडिया को डिवाइड कर दिया पाँच जोनल काउंसिल में। तो देखो ईस्ट एक हो गई ईस्ट, एक वेस्ट हो गई, एक हो गई नॉर्थ और एक हो गई साउथ और एक पांचवी हो गई सेंट्रल जोनल काउंसिल। तो देखो ये 1956 की बात चल रही है। अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारा यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है, ये नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन, तो यहाँ पर क्या है कि जो north east zonal council act है 1971 का, तो यहाँ पर ऐसे याद रखना जब इंडिया बांग्लादेश, इंडिया ने आज़ाद करा था बांग्लादेश को, तो यहाँ पर क्या है कि नॉर्थ ईस्ट जोनल काउंसिल 1971 में बनाई गई थी। और यहाँ पर जो ये सारी की देखो ये तो हो गई पाँच बनाई गई थी 1956 के तहत में। तो यहाँ पर जो यूनियन होम मिनिस्टर है यानी कि अमित शाह जी, इसको एक तरीके से लीड करता है ताकि इंडिया के अंदर में इंडिया की यूनिटी यानी कि एकता, अखंडता, संप्रभुता को बरकरार रखा जा सके, इसका ये काम होता है। तो अब यहाँ पर क्या है कि क्वेश्चन की स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। क्या रहा, दीज आर स्टैट्यूटरी बॉडीज, बिल्कुल ठीक है क्योंकि एक्ट के तहत बनाई गई थी। Created under the state reorganisation act of 1956, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। Union home ministers act as the chairman of all the zonal council, तो दोस्तों ठीक हो जाएगी, हमारा आंसर हो जाएगा सी, यानी कि दोनों स्टेटमेंट जो है ठीक है। सेवंथ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है consider the following statement regarding the removal of जजेस। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि पहले इसके बेसिक को बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर आप ऐसे समझो जब भी किसी भी जज को रिमूव करना होता है ना, तो यहाँ पर क्या है कि पार्लियामेंट के अंदर में हमको सपोर्ट की जरूरत होती है एमपी की। तो जैसे सौ तो होते हैं लोकसभा से एमपी का सपोर्ट चाहिए था और पचास जो है राज्यसभा के एमपी का सपोर्ट चाहिए होता है। जब ये सपोर्ट यहाँ पर मिल जाता है तो उसके बाद में क्या है कि रेजोल्यूशन पेश हो, पेश होता है। तो जब रेजोल्यूशन यहाँ पर लाया जाता है तो उसके बाद में क्या है कि इंक्वायरी होती है। तो अब इंक्वायरी के अंदर में क्या होता है, तीन जजों की यानी कि तीन लोगों की कमेटी बनाई जाती है। तो तीन कमेटी देखो बात कर, कर, करी जा रही है हाई कोर्ट के जज की, यानी कि रिमूवल ऑफ जज की बात करी जा रही है। तो रिमूवल ऑफ जज कैसे होगा, एक होगा सुप्रीम कोर्ट का जज, एक होगा हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस और एक होगा एमिनेंट जूरिस्ट। तो यहाँ पर क्या है कि तीन लोग यहाँ पर एक तरीके से इंक्वायरी करेंगे। इंक्वायरी जब कर लेंगे फिर ये बता देंगे कि हाँ इसकी गलती है या नहीं है, तो उसके बाद में रिमूव कर दिया जाएगा। तो लेकिन यहाँ पर दो रीजन के बेसिस पर इनको रिमूव करा जाएगा। पहला है प्रूव्ड मिसबिहेवियर, दूसरा है इनकैपेसिटी। तो दोस्तों इन दो रीजन के अलावा यहाँ पर क्या है कि किसी भी जज को रिमूव नहीं करा जा सकता। और अगर हम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की बात करें तो प्रेसिडेंट को इम्पीच करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन होता है, वो होता है वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो दोस्तों याद रखना जजों के लिए क्या होता है, प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी दो रीजन होते हैं, और प्रेसिडेंट को रिमूव करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक रीजन होता है, वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो यहाँ पर हमने बेसिक को देखा, अब स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। तो फर्स्ट स्टेटमेंट करा, द जज of a high court can be removed on the same ground as a जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, तो स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। सेकंड कह रहा है violation of the constitution is the only ground for the removal of a high court जज, तो दोस्तों स्टेटमेंट हो जाएगी गलत।
जो हमारा एक तरीके से वॉयलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है वो प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट के लिए बोला जाता है। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा वन ओनली, यानी कि एक ही स्टेटमेंट जो हमारी ठीक है। अब एट्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा which of the following statement is या are correct with respect to the high courts of union territories. तो देखो ये हाई कोर्ट के बारे में बोल रहा है, यूनियन टेरिटरी के बारे में। तो देखो अभी थोड़ा सा बेसिक को जानते हैं। अभी तक क्या था कि अभी आज की डेट में 25 हमारे टोटल हाई कोर्ट्स हैं, इससे पहले होते थे 24 हाई कोर्ट। तो यहाँ पर क्या है कि जो नया हाई कोर्ट बनाया गया वो आंध्र प्रदेश का बनाया गया, यानी कि अमरावती हाई कोर्ट बनाया गया है। क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारा तेलंगाना जो है हमारी लेटेस्ट स्टेट बना था, तो उसके बाद में क्या है कि ये दोनों एक तरीके से तेलंगाना और जो आंध्र प्रदेश है इन दोनों का कॉमन हाई कोर्ट हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि सेपरेट हो चुका है। तो देखो यहाँ पर कह रहा है कि पहली statement the high court of Delhi was established by the constitution under article 239 A, तो दोस्तों गलत है। अब यहाँ पर दो चीज़ें, एक जो हमारा हाई कोर्ट है दिल्ली का, आप इसको ऐसे याद रखना, ये 1960 के टाइम पीरियड में बनाया गया था। अब अगर टू बी स्पेसिफिक बात करूँ तो 1966 में दिल्ली का हाई कोर्ट बनाया गया था, और जो हमारा ये 239 ए ए यानी कि ये अमेंडमेंट करा गया था सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1989 के अंदर में। तो जो हमारा आज की डेट में यानी कि यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली है ना, इसका नाम बदल के रख दिया गया था एनसीटी दिल्ली, यानी कि national capital territory of Delhi ये कर दिया गया था। तो दोनों में क्या है कि हमको डिफरेंस देखने को मिलता है। 1966 में क्या है कि एक तरीके से हाई कोर्ट स्टैब्लिश हुआ था, और 69 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1989 में यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली को एनसीटी ऑफ दिल्ली बोला गया था। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है establishing a high court for a union territory would require a constitutional amendment, तो दोस्तों गलत हो जाएगी। याद रखना जब भी एक तरीके से हाई कोर्ट को बनाना होता है तो यहाँ पर क्या है कि पार्लियामेंट के द्वारा बनाया जाता है, लेकिन outside the scope of article 368 होता है। तो यहाँ पर क्या है कि हमारी दोनों स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाएगी, तो हमारा आंसर होगा डी, यानी कि neither one nor two. Ninth question को करेंगे, कह रहा है which of the following is not the purpose of constituting cabinet committee. तो दोस्तों आपको पता है कि जैसे हमारी कैबिनेट कमेटी होती है तो यहाँ पर क्या है कि ये भी दो टाइप की होती है, जैसे परमानेंट हो गई और यहाँ पर क्या है कि टेम्परेरी हो गई। जैसे cabinet committee on economic affairs हो गया, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी हो गया, तो इस तरीके से। तो यहाँ पर क्या है कि इसको देखेंगे, कह रहा है कि to reduce the enormous workload on cabinet, यहाँ पर कह रहा है कि पर्पस नहीं है। तो यहाँ पर देखते हैं कि देखो पहला यहाँ पर इसका काम ही होता है कि वो रिड्यूस करता है जो भी वर्कलोड होता है कैबिनेट के ऊपर, तो पहली स्टेटमेंट हो जाएगी ठीक। सेकंड कह रहा है to facilitate in depth examination of policy issues and effective delegation, तो दोस्तों बिल्कुल ठीक हो जाएगी। यहाँ पर कैबिनेट का काम ही यही होता है कि इन डेप्थ एनालिसिस करे, मतलब कैबिनेट कमेटी का, कि किसी भी पॉलिसी को लेकर के। थर्ड कह रहा है कि to give federal character to policy making, तो दोस्तों ये हो जाएगी गलत, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि कोई भी फेडरल फीचर्स है ही नहीं कैबिनेट के अंदर में। तो यहाँ पर फोर्थ कह रहा है to sort out issues and formulate proposal for the consideration of the cabinet, तो दोस्तों ये ठीक हो जाएगी। यहाँ पर कह रहा है कि नॉट द पर्पस, तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा सी।
अब यहाँ पर देखते हैं लास्ट क्वेश्चन 180, यानी कि कह रहा है कि under the seventy third and seventy fourth constitutional amendment act no election to any municipality या panchayat can be question except by any election petition presented to which of the following authority. तो यहाँ पर ये बात कर रहा है जैसे सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हमको पंचायत के बारे में बताता है और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट जो है हमको म्युनिसिपैलिटी के बारे में बताता है। तो यहाँ पर कह रहा है कि सपोज करो यहाँ पर इलेक्शन हो गए पंचायत या फिर म्युनिसिपैलिटी के, अब पंचायत हो गए, लेकिन यहाँ पर क्या है कि किसी को डाउट आ रहा है, यानी कि उसको क्वेश्चन करा जा रहा है। तो इसमें क्या है कि हमारा जो आर्टिकल 243 है जो पंचायत और म्युनिसिपैलिटी से डील करता है, तो इसके अंदर में साफ-साफ प्रावधान ये दे रखा है कि अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले हमको इलेक्शन पिटीशन डालनी होगी, और जो इलेक्शन पिटीशन है इसकी सुनवाई कौन करेगा, तो इसके अंदर में क्या है कि जो स्टेट लेजिस्लेचर चाहे किसी को भी पावर दे दे तो वही उस केस में क्या है कि उसकी सुनवाई करेगा। तो हमारा आंसर होगा ये, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि साफ साफ फीचर जो है हमारे आर्टिकल के अंदर में डिफाइन करा गया है। अब यहाँ पर इसके स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। कह रहा है कि a district court in the district to which the municipality और द पंचायत बिलोंग्स, तो स्टेटमेंट हो जाएगी गलत। The high court of the concerned state गलत। फोर्थ करा द स्टेट इलेक्शन कमीशन, ये भी गलत। सी कहता है कि any authority as provided by the state legislature, तो दोस्तों हमारी सी हो जाएगी ठीक, क्योंकि ये क्या है कि हमारी टू दी पॉइंट हमारे आंसर है जो कि हमको क्या है कि पता होने चाहिए। सो दोस्तों ये थे हमारे सेट 18 के 10 क्वेश्चन। सो अभी के लिए इतना, थैंक यू गाइस।